यहाँ पर जिस सरकार ने आपको 15 साल राज किया RJD की सरकार यह सरकार क्या थी यह सरकार राष्ट्र विरोधी रिश्वत खोरी R for राष्ट्र विरोधी रिश्वत खोरी J for जंगल राज और D for दलदल यह राष्ट्र विरोधी रिश्वत कोरी जंगल राज दलदल पार्टी है यह लाल्टेन यूग में ले जाना चाहती है मोदी जी LED यूग में ले आए मोदी जी PM सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना में ले आए देश को प्रगती की ओर ले जा रहे हैं और यह लाल्टेन यूग की ओर ले जाने वाले लोग हैं लाल्टेन यूग यह जंगल राज के लोग हैं आप सब लोगों को शायद मालूब नहीं होगा मेरा बच्पन यहां गुजरा है मैंने लालू को देखा है चात्रनेता के रूप में मैंने देखा है उसको किस तरीके से वो इंद्रा गांधी के खिलाफ लड़ा करता था मैंने देखा है उसको भाई भतीजावाद जातिवाद इसके खिलाब लड़ते देखा ये मीसा जो बेटी है ये मीसा नाम कैसे पड़ा आपको शायद पता नहोगा उस समय लालू Maintenance of Internal Security Act मीसा बेभरती थे जब मीसा पैदा हुई तो मीसा नाम रखा गया लेकिन गंगा से इतना पानी बह गया इतना पानी बह गया कि यहीं लालू जी आज भाई भतीजा तो छोड़ो परिवार वाद में फस गए वही भरस्टा चार के किलाब जैप्रकास नायन का अंदोलन चलाने वाले आज वहीं लालू आज भरस्टा चार से आकंट डूब गए चारा घोटाला अलकत्रा घोटाला आज नोकरी के बदले जमीन का घोटाला नोकरियों के नाम पर जमीन खा गए ऐसे घोटा ले किये और सबसे बड़ी बात आप भूल गए होंगे मैं भूलने वाला नहीं हूँ बिहार ने जंगल राज देखा आप भूल गए होंगे जहानाबाद में तीन बजे के बाद 2005 से पहले न कोई आता था ना कोई जाता था बोलो मैं सत बोल रहा हूँ की नहीं बोल रहा हूँ अगर मैं सत बोल रहा हूँ तो जोर से बोलो हाँ ये सत था की नहीं था बोलो किसान पलायन कर रहे थे की नहीं कर रहे थे बोलो हत्याए हो रही थी की नहीं हो रही थी बोलो अपरन हो रहा था कि नहीं हो रहा था बोलो ते फिरोती मांगी जा रही थी कि नहीं मारेंगी जा रही थी ये बच्चा ते जस्वी क्या जाड़े बाप के कारवणां में इसको क्या पता ये क्या जाने कि क्या बिहार को दंस सहना पड़ा है क्या बिहार को मुसीबत सहनी पड़ रही है आप कि तरफ से लाठी रैली लटिया रैली याद है लटिया भाज़ तेल पिलावन लटिया भाज़न तेल पिलावन लटिया भाज़न ये रैली हुई थी गांधी मैदान में लाठी क्यों लेके आए थे बिहार के लोगों को डराने के लिए लेके आए थे कि तुम सब अपने घरों में रहो ये जंगल राज देखा विहाग में शिक्षा का वो हाल हुआ लोग विहाग छोड़के दिल्ली पढ़ने चले गए